असलाम लोकुंट सुरेंट्स, लास्ट्लास में हमने 7.1 को अश्वाल क्या थी इन्शाल्ला, 7.1 के 2 सवाल लेगे थे, दिजट से एलेटट और जो 7.2 असमें भी डिट वारे सवाल हैं तो 7.1 और 7.2 में जो डिट वारे सवाल हैं यह बहुत ही मशूर जमाना सवाल है जो आप लोगों को अपने बोड एक्जम में नदर आएंगे MC के उसमें नदर आते हैं इवन जो उनिवर्स्टी के एंटिटेस होते हैं तो इन सबको मैं एक साथ करवाँगा ठीक है? यह और अल्फा बैट के अरेंजमेंट यह दोनों बड़े मशूर सवाल है डिजट के अरेंजमेंट डिजट से रिलेट सवाल होंगे और फिर 7.2 में जब आप जाओगे अल्फा बैट से रिलेट सवाल होंगे तो इन सबको मैं एक साथ करवाँगा डिजट कर रहा देख लेदें तो वो कुशन नमबर 5 जो है 7.1 का सबसे पहला सवाल है वो डिजट से रिलेटेड तो देख लेदें कि क्या सिक्वेशन है इस तरीके से करना है लिखा है how many natural numbers और 4 digits पूछा जा रहा है कि कितने natural number है 4 digits के that can be formed with a 4 digit 4 digit का natural number तो आपको बनाने है लेकिन आपको given digit के है 2, 3, 5, 7 इन ही में से आपको बनाने है like 4 digit का number ये भी है 1, 5, 7, 8 ये 4 digit का natural number है लेकिन जो digit है न उससे नहीं बनावा given digit आपके पास है 2, 3, 5, 7 इन ही में से आपने 4 digit का number बनाना है for example एक तो ये बना सकते हैं 23, 5, 7 for example 32, 75 ये बना दो for example 7, 2, 3, 5 तो ये तो 4 digit के number है ये कहां से बने ये इन ही digit से बने इसके बाहर से नहीं बने तो आपने ये काम करना है सबसे पहला पार लिखा और उसका आगे लिखा है no digit being used more than once in each number देखो आगर 4 digit का कोई number आपने जिन्दी में देखा होगा तो ये भी दो हो सकता है कैया ये 4 digit का number नहीं है बिल्कुल है और इसमें जो digit मैंने use किये और इनी में से use किये मैंने कोई भार वाले use नहीं किया बस मैंने अब क्या किये मैंने एक digit को दो दफा यूज किये तो numbers में अलाओ है बिल्कुल ये आपने ऐसे कितने numbers नहीं होंगे जिसमें चीज़े रिपीट हो रही होंगे चलो इसको छोड़ो ये कर लो क्या ये 4 digit का number नहीं है बिल्कुल number है क्या ये in digit से नहीं बनावा बिल्कुल बनावा है तो ऐसे numbers भी होते हैं जिसमें जो digits हैं वो repeat हो रहे होते हैं ये उन्होंने पहले से बना कर दिया उन्होंने आगे लिख दिया no digit being used more than once कि कोई भी digit एक से ज़्यदा दफा यूज नहीं हो सकता मतलब ये वाली चीजन ठीक है ये वाली चीजन जो है ये वालत है एक digit दो तीन दफा एक दफा यूज नहीं हो सकता तो एक condition के वे इसको solve किस तरीके से गरोगे आप data क्या है यहाँ पर इसको बनाने का तरीका क्या होगा भई जो भी फोर डिजिट का नंबर होगा आप चार डिजिट होंगे न उसके तो आप यहाँ जगा बना लगव फोर होगी चार प्लेसे हैं अब solve किस तरीके से करो गया देखो अगर मैं आपको बोरू ये चार डिजिट से आपने फोर डिजिट के रेचल नंबर बनाने है पहली प्लेस पर कौन सा नंबर आएगा आप काओ जिस ना कुछ भी दिखते पहली प्लेस पर तुब यह जिसको आप पढ़ते हो ना यूनेट थैन तो इसका मतलब आपके पास पहरी डिजट को फिल करने के कितने नंबर आप यहां पर कर सकते हो कोई भी चार नंबर पुट कर सकते हो तो पहली प्लेस के लिए आपके बाइब चार उप्शन जो मैं लिख रहा हूं यह काम आप ने हर सवाल में कर रहा है इस सवाल में तो आपको लगी का गया नहीं तो बहुत बच्चों होगा कामसर करवा रहे हैं लेकिन बागी सवाल में काफी हैल्प होगी कि अपने हर जवाल में करना है यह सट करने का मकसद है कि आपके जहन있는 कहाई है। यह यह choices है Guan bored नो के पास जो और पहली प्लेस पह पुट कर सकते हूं कि आपने पहली प्लेस पे जैसे सब dasole निए प्याइग कि लिए या पॉट करोगे कोई ही जूर्बर होगे कि एक उगे आ असाली के लिए कि अगर था तो अगर मैंने मेरे पास कितने reflection बचे बएए मैंने पहले पूट कर दिया वह मैं दुबारा फुर नी कर सकता इसका मतलब सेकंड प्लेस के लिए मेरे पास 3 option बचे हैं और मेरी वाली example के मताबिक मेरे पास 3, 5, 7 बचे हैं क्योंकि मैंने let किया है कि मैंने 2 put कर दी है आप for example अगर let कर रहे हो कि 3 put कर दी है तो आप next place के लिए क्या option होंगे 2, 5, 7 क्योंकि 3 आपने put कर दी है वो कोई मसला नहीं है असल बात क्या है कि दूसरी place के लिए asking कितने हैं आपके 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 बात आपके बात हैं terazp for example आपने 3 put कर दिया दूसरी place के रहे होacula gin अब next place के लिए आपके कितने option बचें 3, 2, 5, 7 तो आप क्या link दूब कर चाली हो आपके लिए 2 option बचें और फॉर एक्जेम्पल आपके यहां पर फाइब भी पुट कर दिया तो आखरी प्लेस के लिए आपके पस कितने आप्शन बचे एक यह ऑप्शन बचे ठीक है और वो होगा यहां पर जैसे मैंने एक्जेम्पल दिया उसके मताबिक यह डिजट मैं कहना चाहाओं तू थ्री फाइफ से पहली प्लेस पर दूसरे पर थी चौथी तीसरी पर पांच पर पजा लेकर आपकी एक्जेम्पल के मताबिक आप ने पहले पृट किया फिर प्र फृट तूप इसेवन कु मैंने आपके सामें लिखें पहला इवेंट क्या है फर्स प्लेस को फिल करना दूसरा इवेंट सेकंड फिल करना यह चार इवेंट जो है एकसाथ करने ना फोर डिजिट का नंबर बनाना है तो प्रोड़क्ट प्रिंसिबल क्या कहता है मल्टिप्लाइ करोंगे जब सब चीज करना है तो मज़ा नहीं है यह निखोगे यह चेकर को बताएगा नहीं यह अस बंदे की कॉंसेप्ट पूरा कराची से मल्टिप्लाइब तो आप थोड़ डिफिरिंट करते नहीं लगें भी किया नहीं की कॉंसेप्ट के साथ आप कर रहें अब वक्त आके करते हैं मैं अलाओ किए कि टोटल निकाल लेके लिए मृटिप्लाइब करो फोर मृटिप्लाइब 3 मृटिप्लाइब तो यह वजाय का फ्वेटिफोर हो रहें रहें नहीं तो नंबर ओफ फूर डेजिट नेच्रल नंबर कितने आएंगे 24 आंगे कंडिशन वह यह मैं चीजें दुबारा नहीं आ सकती तो आप मैं लिए तो विदाउट रिपिटेशन ये भी आप लिखेंगे ना ताकि जो सवाल में कंडिशन थी ना कि रिपिटेशन नहीं होनी चाहिए वो भी हां मैंशन करतो ताकि कंप्लीट पैकेज हो जाएगा जो भी चेक करेंगा और शबाव भी है वाट विल बीदिया नंबर हिव निवाट ऑख उठ यह नंबर सापको लिस्कर ने की जुरबत नहीं है पुरी चाहू तो लिस्कर सकते हो इतना बड़ी बात नहीं मान beth inka कैसे हो अपको नंबर नहीं आता है मैं आट कॉंसेप के लिए पतार रहो और आको लिस्ट करना है तो ठीडागरंब ऑना बैस्टो कहें जा जाएगा फर एजंपल पेला नंबर आप थी प्लेस पर सकते हो फाइष कर सकते हो फाइफ थाल कर सकते हो अनुम असाथ घृत्र में झॉटります कर सकते हो जाब दो थाइश पर प्लेस पर 3 पुट किया तो फिर 7 दो तो फाइब थी डिजिट का यह नमबर आ गया 257 3 एक नमबर आगे तो ट्री डागराम से अब सारी पॉसिबिल्टी लिख सकते हो पॉसिबिल्टी लिखना मुश्किल लही है यह यह पेपलोट लिखना नहीं होता आपको वैसे बता रहा हूं अब हुआ कि डिजिट के नंबर्स आपको बनाने कंडिशन सेम है अब 2,3,5,0,7,0 दाल दिया होना है अब असूरी तो बन्दा यह सोचेगा यह फर्क तो नहीं बढ़ता ना डिजिट कोई भी हो बनने तो चॉपिस ही चाहिए बढ़ता ना डिजिट उसके अंदर क्या है 7 दाल तो 6 दाल तो 10 तो डिजिट नहीं है अच्छा यह सहन में रख ल कि मेरे online बच्छों कोई बता नहीं पारा कि इवन डिजिट मैथ कि आ दिजिट है हाला कि बशक्षां से आफ यह सब्सक्राइब तोमें इसरड़ हैं सहर मैं समझा नहीं है यार मैं मैं जिट आव यूज करते हो कि इसले जिससे आपना नमीफ बनाते हो आपने बश्बन से देखें तो नंबर's total कितने digits से बने वे होते हैं कितने digits आप मैध के अदर अभी तक देखें हैं है अब यह पताओंगा तुन्होंने देख बोलो कि हासल हम ने देखें हैं यह मैध में total 10 digit होते हैं जो वर्डा बोलते हैं यह दो डेसिमल सिस्टम को मततब क्या होता है दस डिजिट एक होता है बाइनरी सिस्टम जो कंपुटर वाई बच्चे बढ़ते हैं वैसे बच्चों ने फड़ा ओब चुटी लास में 01 जिसके दो नंबर होते थे बाइनरी सिस्टम में 01 होता है और बाइनरी सिस्टम में कोई 10 डिजिट का भी नंबर होगा न वो 0 और 1 का होगा उसके लावों को नंबर ही नहीं होगा बिलियंज में कर रहे होता है इसके दर आगे नौ डिजिट साथ एं मैं आपको अमांट बदाता हूं बिलियंज होती है आपके सामें लिखो 5 6 2 3 4 5 8 9 0 2 जो इंग्लिस सिस्टम होता है उसमें तीन डिजिट के बाद कोहां दालते हों हमारे वाले में 2 के बाद नालते हैं पर 2 के बाद नालते हैं तो यह फर्क होता है यहां है तो दो को हुज़े को टेन लाव जो मिलीए तीन हमन तौ यहां अब हैं फडी एखंत त्रा दुरा तो अब यह ओजाएंगा 2 3 सो पाद आप यह कहलो कि कितने लाख हो जाएंगे इसके अंदर 4 लाग हो जाएंगे और 58,000 हो जाएंगे अगर इंगलेश सिस्टम में आप इसको बोलो के 3,458,000 यह फर्क होता है इंगलेश और हमारा सिस्टम चल रहा हो दर्बार कहना मैं चारूं कि अगर मैं आपके सामने आपके सोरे डिट का नमबर लिखेंगे अभी हम इसमें पढ़ने के क्या है ट्रिलियन के बाद क्यों बड़ी अमांट होगी पदेने के बाद को ट्रिलियन क्या होता है क्या चोड़ दोस्को भी इतना बड़ा नमबर है आप अब अबसर्व करोगे यह तोटल दस डिजिट से बना हुए है टोटल दस डिजिट कों से हैं 2535 दबार रिपीट हो रहे है जीरो तो दबार रिपीट हो रहे है वन दबार फाइवारा सिक्स नाइन एट वन दुबारा आ रहे है सिक्स दॉपर आगारा सेवन और और फोर एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ही है आपकी 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 that's it जितने आपके नंबर हैं दस डिजिट से बने हैं अब यह कौन से बच्चों अला कॉंसेट है लेकिन हमारे बच्चों को यह भी नहीं पता कि टोटल दस डिजिट है ठीक है इन दस डिजिट से आपका हर नंबर बन रहा होता है यह कॉंसेट अब से लिकिन है नहीं टू तो आया है आप आपको बहुत है नंबर और फोर डिजिट नेचल नंबर वही प्लेसेज डालते हैं आपको यहां पर यह चीज बनाना बहुत इंपोरेंट है यहां पर कॉंसे अबसर बच्चों का ख्लेर होगा इस टीक है मैं आपको बोलतो हूँ प आपके को जितने भी आपने फोर डिजिट के नंबर बढ़े होंगे, फोर डिजिट के नंबर जो है, उसमें, अगर स्टार्ट में जीरॉ आ जया है तो फिर फोर डिजिट नंबर नहीं चैलाता। For example, मैं आपको बोलू कि आपके बस इतने पैसे हैं, तो आपनों क्या बोलो गए इसको? आप इसको बोलो कि सब्सक्राइब तीन सो बचाथ रुपए है बैज जीरो को क्यों ग्लोर कर दिया? बोलो कि सब्सक्राइब जीरो ओगर डिजट से पहले आएब कोई सिग्खियama नहीं है औसकी? भी देजटिंबनले जाएगा तो तरहां डिजटिट और कॉंडमनाकि स्टार्ट विछेघ़ जर्हाफ में लाग। इसमें सबसे पहले वो जगा फिल करते हो जिसमें को रिस्टिक्शन होती है यहां पर किया इस जगा रिस्टिक्शन होती है अभी आएगी कि नंबर इसके लावा कुछ नहीं आ सकता तो इसका मतलब पहली प्लेस के लिए आपके बास कोई भी तीन ऑप्षिन है फॉर एक्जैंपल आपने डूपुट गली है अब दूसरी प्लेस के लिए कितने ऑप्षिन है देखते हैं थ्री बचा फाइफ बचा और जीरो भी तो है ना दू तो इसका मतलब दूसरी प्लेस के लिए तीन ऑप्षिन है और आपके पास कितने ऑप्षिन बचे वह आपने आपके लिए आपके पास कितने ऑप्षिन बचा है वह आपने आपके लिए यह सब चीज़ थे तो जरा मैं आफ्री से लिक देता हूं इसके इसमें होगा प्रट में से वह लाओ भाई यह हो जाएगा 3 x 3 x 2 x 3 x 9 x 2 x 18 अब नमबर ऑफ फोर डिजिट नेच्रल नमबर बनेंगे वह होंगे 18 और अगें रिपिटिशन का जिकर नहीं किया गया तो आप ब्रैकेट में लिख दो विदाउट रिपिटिशन के बगार बात कर रहे हैं कि उसके बागर नमबर 6 है कि अगें डिजिट वाली करें आप लिखाव हाव मेरी नेच्रल नमबर इज हैवें थ्री डिफरेंट डिजि तरीका होता है एक तो तरीका है आपको केटागरिकल बोल देंगे रिपिटिशन अलाओ नहीं है नो रिपिटिशन एक डिजिट दौदावा यूज नहीं हो सकता इस वर्डिं बोलने यां बोलेंगे कि हमें नबर इस हैविंग थ्री डिफरेंट डिजिट तो यहां से दो वह बात हैं आपको समझ आई है एक तो नेचर नंबर जिसकी बात की जारी उसके तीन डिजिट होने चाहिए क्योंकि रहने बोले इस हैं भी इंफिटी डिफेरंट डिजिट पार दूसरी बात डिफेरंट होने चाहिए मतलग डिज़ट रिपीट नहीं हो सकते रिपिटिशन दूसरे sense में सबस्य पहरी बात, तीन digit के आपको number बनाने, repetition लाओ नहीं है, और given digit आपको 6 digit गिवरा, उन्हेमें से आपको 3 digit के number बनाने हैं, पहले पार्ट में लिखा। अच्छे, ये सवाल गलत है, मैं बना हो, गलत क्यों हुला, part 1 में लिखावे none of the digit is repeated ये बोलने के शुरुष ही नहीं है इस सवाल की sense ही नहीं बनती जो part 1, part 2 लिखावे इसकी sense ही नहीं है क्यो sense नहीं है जब सवाल में आपमें अल्ला की बंदों बोल दी है कि three different digits है तो इसका मतलर repetition अलाउ में नहीं है तो अब अगर सवाल को आपने ठीक कर रहा है ना तो आपस इसको इतना कर दो इच है विंग थी डिजिट्स यह तो डिफरेंट की वर्डिंग दीना सवाल में इसको अटा दो तब यह सवाल दिल्कु ठीक माना जाएगा सही है यह चोटी चोटी फंट आपको मिल जाते हैं बल सौर्शन किस तरीके से करोगे आप लिखोगे गिवेंट डिजिट्स क्या है आपको डिजिट्स गिवें जीरो टू थ्री फाइफ एट नाइए अपको बनाने हैं थ्री डिजिट्स के नंबर्स सबसे पहला पार्ट है रिपेटिशन अलाव महीं है तो रिपेटिशन नॉट अलाउड अब किस तरीके साथ करोगे दूसरे बाट में रिपेटिशन अलाव है रिपेटिशन जिस पर अलाव नहीं है बिल्कुल वही तरीका जो अभी हमने किया है को नहीं बात नहीं है इसके अंदर तो नंबर ओफ थ्री डिजिट्स इपैसатप तो नहीं है स्वाल में बोला है थे जिन लिए तुसारी स्टार्वा ओयह कि वह्यक्त नहीं संद्धिशन हृग नहीं है त्री क्लेस है नहीं पेहली प्लेस दूसरी प्लेस टीसरी त्री 사 weekend को बना संद्सन niew पहली class के लिए कितने option है आप अगें पहली class पे 0 put नहीं कर सकते है बैइ 0 put करता हो कि तो 3 digit नबर नहीं राएका फॉर एकविए 0,2,3 यह नबर इनी नहींसे बना है लेकिन ए 3 digit नहीं है 2 digit है 0 शुरू में आजाएं औकात ही नहीं है उसकी दरम्यान में एंड पे आए, तब उसके बात होगे, चीक है, तब ही मैं कहता हूँ किसी भी महफिल में शुरू में आओ, बाद में आओ, फिर्द इसलिए, जितने हमारे सिंगर्स कॉंसर्ट वाले जो होते हैं वो ऐसी करते हैं, शुरू में आएंगे न मज़ा नहीं आएगा लगा दो कि हमने बोला था, सर ने बोला था लेट आओ, तो लेट ही हैं और जोगे दाखिए, वैसी मैंने हम मजार से बोले हैं, इस पे जिरू आप पूट नहीं कर सकते हैं, तो पीछे क्या बचेगा 2, 3, 5, 8, 9, कोई भी नंबर पूट रह सकते हैं, यह पांच आप्शन म तो आप सकते हैं, 0, 3rd पे भी आदेगा, 4th पे भी आदेगा, पहले का मसला था, तो पहली बाग, बाकी जो 4 टेजट हैं वो तो भी वाले, 3, 5, 8, 9, और 0 आपने अट कर दिया, तो 2nd place के लिए भी कितने option हैं, 5 option है, for example आपने 3 पूट कर दिया, अब आजरी place के लिए कितने option बचे, 4 option बचे, 5, 8, 9, 0, 4 option है, that's it, वो भी पूट कर सकते हो 4 में से, तो again, product principle बहुत असानी किया उसने, 5 multiply, 5 multiply, 4, और हमारे बच्चों को product principle के नहीं पता होता, वो ऐसी multiply कर रहे होते हैं, बस, पता ही नहीं कि product principle नहीं कितनी पैदा किया है, अच्छो जी, 25, 25 को 4 से करो 100 तो भई, number of three digit, natural number कितने बनेंगे, 100, जिसमें repetition allowed नहीं है, part number two में क्या है, बच्चों, repetition allowed है, अब ज़रा देखते है, repetition allowed का मतलब क्या होते है, किस तरह आप solve करते हैं, अगें, method आप ही use करेंगे, number of three digit, natural number, पहली प्लेस, दूसरी प्लेस, तीसरी प्लेस, पहली प्लेस पे कितने पूट कर सकते हो, भई, repetition हो या ना हो, पहली प्लेस पे 0 नहीं पूट कर सकते है, जिरो पूट करो कि 3 digit का number नहीं होगा, तो यह चीज़ आपको समझनी चाहिए, पहली प्लेस के लिए अभी प्लेस के लिए अभी प्लेस के लिए अभी प्लेस के लिए, पांच ही है, two, three, five, eight, nine, कोई भी पांच आप पूट कर सकते हैं, जो सवाव repetition के होते हैं, उसमें mechanism क्या होता है, mechanism यह होता है, कि आपने पहरा digit पूट किया, एक दम से वापस आगया आपने शाम में निपाल जा देते हैं, बदे नहीं, कोई बंदा आता उनको ठा दिया करता था, यह वोई चीज है, कि अभी डिजिट जो है, पहले प्लेस के आगया, वो मन गया है, थोड़े दिर पाई बंदा आएगा दोबारा उसको ठा देगा, तो जो second place है, दुबारा प्लेस पर आ सकता है, एक दफा किया, वो दुबारा आ जाएगा, फिर किया, वो दुबारा आ जाएगा, तो for example, पहली place में आपने two put कर दिया, लेकिन two यह दुबारा आ जाएगा, क्योंकि repetition यहाँ पर ला हुए, तो next option के लिए, सबसे पहले two, three, five, eight, nine, दुबारा ही 5 option हो और इसके साथ साथ zero भी आप include हो जाएगा, क्योंकि zero second और third place पर आ सकता है, तो दुबारा बताता हो, repetition होता है, कि आपने एक digit पुट कर दिया, यह समझ लो, आपके पास यह two, three, five, जितने डिजिट है, इनका बहुत बड़ा stroke है, आप two आपने put किया, आपके stroke में दुबार आप यह से ही रहते हैं, और किसी case में option भड़ जाते हैं, जैसे पहली जगा पर जिरो नहीं put कर पा रहे थे, निकिन दूसरी जगा पर जिरो पूट कर सकते हो, तो दूसरी प्लेस के लिए कितने option है, ची आप्शन है, अगेर इस प्लेस के लिए भी आपके पास कितने option आज तो answer हो जाएगा number of 3-digit natural number 180, इसके पास 7.1 में digit वाला question है, question number 12, अब जरा उसको solve करता है, question number 12, में लिखा हो है, how many different natural number, अखिए जो wording होती ही, how many different natural number, इसका मतलब यह नहीं होता कि repetition अलाओ नहीं है, इसका मतलब होता है कि natural number आपस में different होने होने चाहिए, फर्ट अंतला पर पहला है 235, तो दुस्दा भी 235 पी अना चाहिए, इसका मतलब यह होता नहीं है, लेकिन एत्यातर में बोलते है, how many different natural number, जो product principle आप लगाते हो, इसमें different natural number ही आते है, तो यह जो इसका कहने का मतलब यह नहीं समझना कि repetition अलाओ नहीं होगी है, repetition अलाओ न करते है, repetition अलाओ, repetition अलाओ नहीं है, मतलब repetition का वर्ड देते हैं, ताकि बच्चे जो हैं, वो confused नहीं है, लेकिन नहीं technical point बता दिया आपको, तो आपको how many different natural number मालूम करने, can be formed using the digit, 6 digit आपको given है, इन digits आपको natural number ननाने है, line between 10 and 1000, जो के 10 और 1000 के दर्मयान है, ठीक है, तो करते हैं, सवाल सुआ, given digits, 0, 2, 3, 4, 5, 6, आपको natural number बनाने, अब सवाल ये कि natural number बनाने, 10 और 1000 के दर्मयान, दो डिजिटों, तीन डिजिटों, बस 10 और 1000 के दर्मयान होने चाहिए, ठीक है, तो अब मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, number of natural numbers, between 10 and 99, मैं ऐसे क्यों कर रहा हूँ, बैदे को 10 और 1000 ये दर्मयान, दो डिजिट के नंबर भी होंगे, तीन डिजिट के नंबर भी होंगे, तो that's why दोनों को एक साथ solve करना मुश्किल है, तो आप क्या कर रहो, आप इनको अलग-अलग कर दो, 2 डिजिट के नंबर की जोड़ आप दो डिजिट के नंबर होते हैं, तो दो बैसे होते हैं, बनाने इन नाशल नंबर में से, अब मैं अगर आपको बोलू हूँ, पहली डिजिट के लिए कितने option है, अगेन यार गोही बात है, कि पहली डिजिट पे 0 नहीं आ सकता पहली प्लेस पे, 0 आएगा तो वो डो का नंबर निकला दाएगा तो क्या क्या सकता है 23456 इन पांच पे से बोई भी आ सकता है इसका मजब आपके पास पांच उप्शन है considering आपने टू पुट कर दिया अब सेगेंड प्रेस पे कितने ऑप्शन है 23456 आप देखो यहां पर मैंने रिपिटिशन कंसीडर की है उसकी विज़ा यह है कि 10 और 99 के दर्मियान यह वरा नंबर नहीं होगा 33 33 जो नंबर है 33 यह इन डिजिट से बना है और 1000 के दर्मियान है ठीक है इसी तरह 55 66 का यह नंबर नहीं है बिल्कुल नंबर है टेरा थालों के दर्मियान जिसमें रिपिटिशन आ रही है तो अब उन्होंने स्पैसिफिकले मेंशन नहीं किया अब यह बुक वालों ने बहुत बड़ी गलती की विए है विए गलती की विए 7.2 में कोशन है एक्जेट यही वर्डिंग है उसमें कंडिशन है कि 100 मतलब 1000 और 10,000 यह सौ जह हजार है नहीं में हजार और 10,000 है मैं नंबर भी चलो बता रहे तो उस कोशन का कोशन नंबर है 7.2 का यह हां जार हजार कोशन नंबर 7 है अब एक्जेक यह वर्डिंग है लिए 5 और 10,000 और 1 ग रॉन दोड़ी पोल नहीं कोशन पेपर में जब आता है ना तो अगर आपको इन सब्सक्राइब बता देते हैं कि रिपेटेशन अलाओ है नहीं ताकि मसला नहीं पेपर में ने देखा लिए बिल फर्स अगर उन्हें नहीं बताया तो जो बैस सॉलूशन है यह दूसरा आपके पास ही कि दोनों करतो आप बलो जो बिद्रेटेशन है कि युद्रेटेशन के दर्माइं डिजेट्स जो है वो रिपीट कर सकते हैं तो अगर आपने टू वुट किया तो दुगारा पूट कर सकते हो डिपीटेशन में आपको मैंने बताया पर थो जबह दर पहले तो सेकंड प्लेस के लिए कितने उप्श जो के इन डिजिट से वाहे में इसी तरीके से नंबर और नेचर नंबर बिट्वीन हंडेट एंड थाउजन हंडेट और थाउजन के दर्म्यान कितने ऐसे नंवर अब जरावन को कंसिदर करते हैं ऑस और पहली लेंशी दोसरीं थीष्यसर पर सबीसरे पर सब्सस्वारी करें में थे नोगनेअब ब्लेस के लिन वैजमेंट अब सेकंड अजट प्रेक्वाति दूबार और त्रीन उस्तों फर थाव इतुन कें 100 अर फॉदल के द्रिधा aja gonna से नम्रे जो एकपिब्टेशन कर रहें कि 69 पीट कर रहें 133 304 तो इक इसा में दो लैट भी डिजिट कर रहा हैं के सबनार किसी में एक तीन कर रहा है कि आंश्यन कर वह कि एकognaworld कि अप duct कर सकते हुआ तो प्रोड़क्ट प्रिंसिब लगाओ मुल्टिप्लाइब करो यह ओजाएगा 5 x 6 x 6 30 30 x 6 180 अब सवाल इतर के टोटल नंदर बताओ तो अब टोटल बात करते हैं तो टोटल नंबर ओफ नेश्चर नंबर तो बिट्वीन टैन एंड थाउज़न इस एकवल टू झाल करते हैं